Hello friends, association team के आइडिया जनरेशन segment में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, चलिए आज के इस सेगमेंट की शुरुआत हम एक सुविचार से करते हैं और आज का जो सुविचार है वो ये है कि ना मुझे कोई राह आसान चाहिए, ना मुझे कोई पहचान चाहिए, वरन सभी के चेहरों पर खुशी देखने के लिए उनके चेहरों पर एक प्यारी सी मुस्कान चाहिए। दोस्तों जी हाँ, चलिए अब इस सुविचार को समझ लेते हैं। जिस तरह से हमने समझा है, हम कोशिश करेंगे उस तरह से ही हम आपको समझाएँ। देखिए दोस्तों, अगर हमने इस विचार को समझना तो हमें मदद मिली बीजों की, ठीक है। वो इस तरह से कि दोस्तों, जैसे मान लीजिए कि हमने किसी में आम की गुठली को बो दिया, ठीक। अब आम की गुठली को बो दिया, आम का पौधा बना, फिर मौसम की मार झेलते झेलते, संघर्ष करते करते वो पौधा एक दिन पेड़ में बदल गया, ठीक। अब देखिए, पेड़ पे तो बहुत चीज़ें आपको मिल जाएँगी, डालियाँ होती हैं, फूल होते हैं, पत्ते होते हैं, फल भी होते हैं, ठीक। तो आम की लकड़ियाँ काफ़ी काम आ जाती हैं, प्लस आम के पत्तों का भी बहुत काम होता है। हम्म फल आप खाते हैं आम गर्मियों के मौसम में, ठीक, वो भी कितना अच्छा लगता है खाने में, ठीक है। तो देखो, अब पेड़ बन गया, बात सही है, पेड़ काम भी आ रहा है लोगों के, ये भी बात सही है, लेकिन बीज ने अपनी पहचान खो दी है ना। बीज तो नीचे की तरफ धंस गया, ठीक, लेकिन बीज का अस्तित्व फिर भी बना रहता है, क्योंकि बीज की वजह से ही तो पेड़ बना। ठीक वही भावना हमें अगर हम अपनाते हैं तो असल जिंदगी में हम एक लीडर कहलाते हैं, क्योंकि हमारे ही वजह से लोगों को एक अच्छा माहौल मिलता है, उसमें जीने की ताकत मिलती है और साथ में लोगों को ये भी प्रेरणा मिलती है कि वो जो आने वाली पीढ़ी है उसको उसी तरह का माहौल दे पाए जिस तरह का माहौल उन्हें हमारे द्वारा दिया गया। तो दोस्तों, आज के समय में ये चीज़, ये काम बहुत ज़रूरी है जो कि हर किसी को करना चाहिए। और आप अगर ऐसा करेंगे तो युगों युगों तक आपका नाम लिया जाएगा और आपको याद किया जाएगा। और अगर आप सही में ये करने में सफल हुए, बीज का एग्जाम्पल लेते हुए, तो यकीन मानिए हर कोई आपके जैसा बनना चाहेगा। जी हाँ दोस्तों, तो काम हमेशा ऐसा करना चाहिए जिससे लोगों को लगे कि नहीं, इनसे अच्छा रोल मॉडल हमारा कोई नहीं हो सकता, तो हमें इनके जैसा बनना है, है ना। तो चलिए दोस्तों, आज से इस आइडिया को अपनाने का संकल्प लेते हैं। जब भी हम कभी भी लीडर बनने का सपना देखें तो हम बीज को याद करें कि किस तरह से बीज अपनी पहचान को मिटा कर भी जिस तरह से अपने अस्तित्व को बनाए रखने में समर्थ हो पाता है, तो उस तरह की चीज़ें अगर हम अपने अंदर डाल दें तो वाकई हम यकीनन दुनिया बदल सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, और इस भावना को अपनाने कर अपनाने के लिए भावनाओं की ऊंची उड़ान चाहिए और ये जज्बा चाहिए कि हाँ हम ये कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, इसी बात के साथ हम ये सेगमेंट यहीं पर ख़त्म करते हैं। लेकिन फ्रेंड्स, हमारा रिक्वेस्ट आप सभी से यही कि आप सभी लोग इस सेगमेंट को दिल खोल करके एंजॉय कीजिए और साथ ही इससे इसे उन लोगों तक ज़रूर से ज़रूर पहुंचाने की पूरी कोशिश कीजिएगा। My most dearest of the dearest friends, जो लोग इंटरनेट फैसिलिटी का लाभ नहीं उठा पा रहे हैं, है ना। तो इसी छोटे से रिक्वेस्ट के साथ हम आप सभी के ढेर सारे प्यार, जुनून, जज्बात और कड़ी मेहनत के साथ साथ आप सभी की उस कोशिश को भी दिल से सलाम करना चाहेंगे जिसकी बदौलत ना सिर्फ आप सभी नई नई ऊंचाइयों को छू रहे हैं, बल्कि साथ ही आप सभी हर क्षेत्र में अपनी योग्यता का परचम लहरा पाने में भी भली भांति सक्षम हैं। तो दोस्तों, इसी बात के साथ और इसी गर्व की भावना को अपने मन में संजोए हुए एक बार फिर पूरी डिवाइन लाइट्स एसोसिएशन टीम की ओर से हम आप सभी को कहना चाहेंगे दिल से प्यार भरा नमस्कार।